नजर आ रही है। ये माता जी हमारे साथ हैं। क्या चाची पहले से कुछ मदद लग रहा है कि अब मिलेगा?
हाँ लागै छौ तोरा आरके अयलहो बाबू तब लागै छै कुछो सहारा मिलतै पहिले कुछ नहि लागै छलै।
क्या आपने सोचा है, अब क्या लग रहा है आईएएस का जैसे आपका सपना था पूरा होगा वो?
हाँ होगा। आप सब अगर मदद करें तो आप सब तो मदद कर ही रहे तो बिल्कुल होगा।
आ, क्या लगता है जमुई की धरती से इस वक्त हम लोग फिर से यहाँ पहुँचे हैं और इसलिए नहीं पहुँचे हैं कि बार बार व्यूज़ लेना है, उसी दर्द को दिखाने के लिए पहुंचे हैं जिस दर्द को टाइम्स ऑफ अयोध्या के रवि भट्ट ने शुरू किया और उस दर्द की व्याख्या को हमारे बीच में लाए। और आज हम लोग उस जगह पे मौजूद है जहां पर कि वो बेटी मौजूद है जिनका पहले भी आपने इंटरव्यू देखा था। बाबू, पिछली बार जब हम लोग यहाँ आए थे तो क्या लग रहा था यहाँ पर, उससे पहले कोई भी कार्रवाई हुई थी या फिर आपको लग रहा था कि न्याय मिलेगा?
लग तो रहा था लेकिन उतना नहीं, लेकिन जब से रवि भट्ट भैया टाइम्स ऑफ अयोध्या से आए हैं तो मुझे पक्का विश्वास है कि मुझे न्याय मिलेगा।
न्याय मिलने का पूरा विश्वास है।
हाँ।
अच्छा, आ, क्या संदेश देना चाहेंगे बाकी पत्रकारों को?
कि वो मेरे घर पे भी आए, वो जब यहाँ वहाँ लाइन लगा सकते हैं, आरती छोटू के घर लगा सकते हैं, सोनू के घर लगा सकते हैं, सीमा के घर लगा सकते हैं, तो मेरे घर पे भी तो आ सकते हैं ना। वहाँ तो घंटे घंटे रहे होंगे, यहाँ पे बस उनको पाँच मिनट भी एक वीडियो बना कर दे दे तो फिर मेरी कितनी ज़्यादा हेल्प हो जाएगी वो तो।
ये बच्ची मदद की गुहार लगा रही है, बिहार के तमाम पत्रकारों से ये बच्ची मदद की गुहार लगा रही है और कह रही है कि महज पाँच मिनट का समय निकाल करके आए और इस बच्ची के घर पर आकर के वीडियो बनाएं। और कहीं ना कहीं आरती, छोटू, सोनू, इन सब के वीडियोस में आपको धक्के खाने पड़े थे, ना जाने कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ा था। लेकिन जब आज ये बेटी परेशान है, इनके ऊपर से पिता का साया तक हट चुका है, फिर भी अगर आप यहाँ नहीं आ रहे हैं तो समझेंगे कहीं ना कहीं आपका ज़मीर सो चुका है, आपका ज़मीर मर चुका है और आप यहाँ पर नहीं पहुँच रहे हैं। आगे का क्या आपने सोचा है, अब क्या लग रहा है आईएएस का जैसे आपका सपना था पूरा होगा वो?
हाँ होगा। आप सब अगर मदद करें तो आप सब तो मदद कर ही रहे तो बिल्कुल होगा।
आ, क्या लगता है हमारे वीडियो बनाने के बाद कुछ ऐसा मदद मिला है जिसकी वजह से अब आप संतुष्ट हैं कि हाँ अब आगे और भी मदद मिलेगा?
हाँ।
आ, किससे और कि, किसी लोग से, आ, किसी बड़े लोगों से आपकी उम्मीद है कि वो लोग मदद करेंगे?
नेताओं लोग से है।
नेता लोगों से हैं और किसी से, किसी सेलिब्रिटी, किसी भी बड़े लोग से?
आ, हाँ सोनू सूद सर हैं। मैं देखो देखिए मैं आ, सोनू सूद के सर के कैरेक्टरिस्टिक पे नहीं जाती कि वो कितने अच्छा है, कितना अच्छा रोल करते हैं, बट वो इतना एक एक्टर है और एक्टर होकर एक इतना अच्छा काम करते हैं, सब लोगों की मदद करते हैं, तो वो मेरी भी मदद करेंगे।
मतलब सोनू सूद से इस बच्ची को उम्मीद है, बिहार के नेताओं से इसकी उम्मीद थी, लेकिन कहीं ना कहीं वो उम्मीद टूटती नजर आ रही है। ये माता जी हमारे साथ हैं। क्या चाची पहले से कुछ मदद लग रहा है कि अब मिलेगा?
हाँ लागै छौ तोरा आरके अयलहो बाबू तब लागै छै कुछो सहारा मिलतै पहिले कुछ नहि लागै छलै जे सहारा मिल रहल।
पहले कोई सहारा नहीं था। आ, कुछ समय पहले ये आ, बोल रही थी कि ये सब फेंक दो और पत्रकारिता छोड़ दो, वरना आपको भी इसी तरह से गोलियों से धून दिया जाएगा, भून दिया जाएगा और आप भी इस पत्रकारिता को छोड़ दीजिए। अब क्या लग रहा है कि इतने आपका एक बेटा गया, उसकी कमी कोई पूरा नहीं कर सकता, लेकिन कहीं ना कहीं इतने बेटे आपके खड़े हो चुके हैं सामने, आपका एक।
आपके सामने खड़े हैं और आपका ढाल बन के ये लोग खड़े हैं। क्या कहना चाहिएगा? हिम्मत मिल रही है पहले से?
पहिले से
छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। हिम्मत मिल रही है
अभी हिम्मत मिलै छौ बाबू।
तो कहीं ना कहीं अब आपको हिम्मत है, आशा है कि अब आपको न्याय मिलेगा।
हाँ।
दोषी पहले तीन गिरफ्तार थे जो कि नामजद थे और उनके अलावा भी और दोषी घूम रहे थे, एक और गिरफ्तार हुआ। संतुष्टि हो रही है क्या?
ए बाबू, हमर बबुआ के जहर जीवा ले लेलको, वएह ओकर ले लो। बिना कसूर के बाबू मारि देलको, हमरा मारि देतलो गोलिया चलाय के बाबू।
अब आपको न्याय मिल रहा है। तमाम लोग यहाँ पर गिरफ्तार हो रहे हैं। क्या लग रहा है गिरफ्तारी हुई है फिर से एक लोग की, आगे और जो लोग बचे हुए हैं, जो भागे हुए हैं, क्या उनकी गिरफ्तारी होगी या नहीं होगी? अब अब होगी उनकी गिरफ्तारी।
हाँ होगी।
पहले क्या लग रहा था?
पहले तो पहले भी विश्वास था पर उतना नहीं था, और आप लोगों के आने के बाद पक्का विश्वास है कि उन लोगों की गिरफ्तारी होगी।
अच्छा, आईएएस बनना चाहती हैं। सोनू का नाम सुना था आपने बिहार के अंदर से?
हाँ।
आ, क्या लगता है उसे भी आईएएस बनना था, लेकिन वो गुहार लगा रहा था और बड़े बड़े नेता मंत्री उस तक पहुंच रहे थे, जबकि उसके पास आ, उतने संसाधन थे, उनके चाचा का आईटीआई कॉलेज था जिसकी मदद से वो पढ़ सकता था। तमाम लोग उन्हें गोद लेने के लिए सामने आए थे, लेकिन वो गोद में किसी के जाना नहीं चाह रहा था और कहीं ना कहीं वो उस फेम का, उस नेम का गलत दुरुपयोग कर रहा था। क्या लगता है अगर कोई गोद लेना चाहे तो आप क्या उनकी मदद से पढ़ाई करना चाहेंगे?
नहीं, मेरी मदद तो बस सरकार करेगी। मैं सरकार से उम्मीद रखती हूँ।
नहीं, और अगर कोई आर्थिक मदद करना चाहे और लोग आपकी पढ़ाई का खर्च उठाना चाहें तो क्या आप वो मदद स्वीकार करेंगी?
हाँ।
कहीं ना कहीं इस बच्ची के अंदर पढ़ाई के पढ़ाई के तरफ इतना हौसला है कि वो पढ़ाई के लिए गुहार लगा रही है, लोगों से एक अपील कर रही है कि आएँ और इस यहाँ पर वीडियो बनाएं। पिताजी का अंतिम संस्कार हो रहा है अभी। आ, कोई भी ऐसे बड़े मंत्री जैसे कि चिराग पासवान या बड़े बड़े सांसद विधायक या कोई भी ऐसे लोग आए हैं जो सामने से आकर के आपको समझा रहे हो कि ऐसा आपके साथ नहीं होगा और आपको न्याय मिलेगा?
नहीं।
ऐसे कोई भी बड़े लोग नहीं आए हैं अभी तक।
नहीं।
आ, बड़े लोग तभी आएंगे जब ये वीडियोस वायरल होगा। और सुनने में आया चिराग पासवान जी ने अपॉइंटमेंट दिया कि तेईस को आएंगे।
हाँ।
आ, कहीं ना कहीं वो इतने ज़्यादा व्यस्त हैं कि बिहार के अंदर से एक खबर निकल के आती है किसी की मृत्यु हो गई और मृत्यु में भी उन्हें अपॉइंटमेंट चाहिए होता है कि वो अपॉइंटमेंट लेंगे और आज से कम से कम महज पाँच से छः दिन बाद वहाँ वो यहाँ पर पहुँचेंगे, बस एक फॉर्मेलिटी करने के लिए कि चलिए अब नाम आ रहा है तो कहीं ना कहीं वहाँ पहुँचना ज़रूरी है। क्या लगता है इस तरह से जो टाल बेटाल हो रहा है उन नेताओं के द्वारा, इस तरह से वो मदद करेंगे क्या?
हाँ।
करेंगे वो मदद? इतने दिनों बाद आपके पिताजी को के मृत्यु को ऑलरेडी सात दिन हो चुके हैं और फिर वो बोल रहे हैं कि हम और सात दिन बाद आएंगे।
ये तो बहुत बुरी बात है, लेकिन अभी जब वो आएँ आएंगे तो उनको अभी आना चाहिए था ना। इतनी देर बाद आने की क्या ज़रूरत है जब इतने दिन हो चुके हैं तो।
वीडियो वायरल होने का इंतज़ार करते हैं नेता मंत्री तमाम लोग। और यहाँ पर जैसे इस बच्ची का गुहार लगाना है, इस बच, ये बच्ची गुहार लगा रही है कोई हमें पढ़ा दो, और तमाम मीडिया कर्मियों से ये चीज़ अनुरोध कर रही हैं कि हमें यहाँ पर आइए और महज पाँच मिनट का समय निकाल के एक वीडियो बना के जाइए। कहीं ना कहीं आपकी इस प्रयास और कह देना चाहेंगे कि ये जो पत्रकार थे इन्होंने समाज की सेवा में ही अपना पूरा जीवन व्यतीत कर दिया और बहुत छोटी सी उम्र में इस दुनिया को अलविदा कहकर चले गए। स्क्रीन पे कुछ नंबर चल रही है, हमारे नंबर नहीं है, इनके घर वालों के नंबर से गूगल पे, फ़ोन पे और अकाउंट नंबर चल रहा है। इस नंबर पे जाकर के जो भी मदद हो, अगर एक रुपए का भी मदद हो तो अगर एक रुपए पूरे भारत के लोग भेजने लगे इस ईमानदार पत्रकार के घर पे जिनकी मृत्यु हो चुकी है और उनकी घर की आर्थिक स्थिति पीछे आप लोगों ने पहले भी वीडियोज़ में देखा है और क्या स्थिति है, और ये बच्ची आईएएस बनना चाह रही है, तो मदद ज़रूर करें, इनके इन तक जो भी मदद पहुँचा सके वो मदद ज़रूर करें। तब तक इस वीडियो को देखने के तमाम दर्शकों का बहुत बहुत आभार।